तो हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू बैग माई शेनल फार्मिंग वितनिल तो दोस्तों जैसा कि आप सामने देख सकते हैं यह मेरा लाइक लोगी का पोधा है और इस पोधे को हम इस जगा मिट्टी में ट्रांस्प्लांट करने वाले हैं और बहुत ही आसान तरीके से सिखाएंग और आप भी सीख पाएंगे लाइक कि किस प्रकार लोगी के पोधे को ट्रांस्प्लांट किया जाता है तो दोस्तों यह हम पोधे अल्रेडी तयार किये हुए हैं और यदि आप भी इस तरह के पोधे तयार करना चाहते हैं तो आपके राइट साइड में आई बटन सो हो रह चलिए दोस्तों आप वीडियो को देखते रहे कि किस प्रकार हम अपने पोधे को ट्रांस्प्लांट करते हैं तो इस जगह आप देख सकते हैं अमें गड़क हो देंगे उसी साइज का दोस्तों हमारे जो मिट्टी है उस मिट्टी में नमी बनी हुई है तो इस प्रकार अब ग्लास में पोधे हैं उन पोधे को इसे निकालेंगे की यह आप देखी हमारे पोधे बहुत ही आसानी से निकर गए हैं और यह आप उनके रूप देख सकते हैं कि इस पोधे को इस गड़दे में रख देंगे अच्छे से तो इस प्रकार पोध्य को गड़्धी में रख दिये हैं तो जैसा कि आप सामने देख सकते हैं और हलके हाथों से इन्हें पुष करना है और गड़्धे में रखने के बाद दोस्तों में पानी देंगे यह तो इस परकार दोस्तों आपको पानी दे देना है पोध्य को अच्छे से ताकि वो तो इस परकार दोस्तों आप भी चाहें तो अपने पोध्य को ट्रांस्प्लांट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से सबी को डरीसलिया को अख डरि तो आपके मां शीख पाए होगे कि इस परकार लइक को ट्रांस्प्लांट किया जाता है एक है और आप के घ्ली है अ fraction नहीं है तो चैनल को सस्क्राइब करनां बिल्कुल दाता रहता हूं तो दोस्तों मिलते हैं आप से अगले वीडियो में जब तक के लिए हैं पी गार्डनी